तो गाइस स्वागत है आप सबका आज की इस वीडियो में, जहां पर हम बात करने वाले हैं आज काफ़ी सारी अपडेट्स के बारे में। काफ़ी सारी यहां पर बड़ी बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही हैं जो कि मैं आपको बताने वाला हूं। आज के डायनामाइट के बारे में बात करेंगे, साथ ही AEW ने अनाउंस कर दिया उनका सेकंड शो, उसका यहां पर नेम और डेट रिवील हो चुकी है जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही हम बात करेंगे WWE के काफ़ी सारे सुपरस्टार्स के बारे में जिनको WWE ने यहाँ पर रिलीज़ कर दिया है, और इसमें एक बड़ा नेम Kavita Devi का भी है। इसके अलावा भी जॉन जॉन से सुपरस्टार यहाँ पर रिलीज़ हुए हैं, मैं सारी आपको लिस्ट बताने वाला हूँ। और भी काफ़ी सारी अपडेट्स होने वाली है इस वीडियो के अंदर, तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और लाइक जरूर कर देना और चैनल को यार सब्सक्राइब कर लो जिसने भी नहीं करा, क्योंकि वीडियोस तो आप काफ़ी सारे लोग देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, तो सब्सक्राइब कर लो वीडियो अगर आपको पसंद आती है। तो गाइस फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं आज के डायनामाइट के बारे में, और उसके जितने भी रिजल्ट हैं आपको मिल जाएंगे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आज के डायनामाइट के अंदर ज़्यादा कुछ बड़ी चीज़ें हुई नहीं थी जिनके बारे में बात करा जाए, लेकिन आज के डायनामाइट के बाद यहाँ पर उन्होंने अपना जो डबल और नथिंग का पूरा जो कार्ड है, जो मैचेज हैं वो यहाँ पर अनाउंस कर दिए हैं और कुछ यहाँ पर न्यू मैचेस, बड़े बड़े मैचेस यहाँ पर रिवील हो चुके हैं। सबसे पहले एक बड़ा मैच होने वाला है टीएनटी चैंपियनशिप के लिए मीरो वर्सेस लैंस आर्चर के बीच में, तो ये काफ़ी बड़ा मैच है जो कि यहाँ पर डबल और नथिंग के लिए अनाउंस हो चुका है। इसके साथ ही एक और मैच हमें देखने को मिलेगा जो कि होने वाला है यहाँ पर AEW टैग टीम चैंपियनशिप के लिए Young Bucks versus Jon Moxley Eddie Kingston के बीच में, तो यहाँ पर ये मैच भी कंफर्म हो चुका है। इसके साथ ही एक और टैग टीम मैच हमें देखने मिलेगा जो कि Sting and Darby Allin versus Scorpio Sky and Ethan Page के बीच में होने वाला है। और ये स्टिंग का यहाँ पर छः सालों के बाद शायद पहला मैच होने वाला है रिंग के अंदर, क्योंकि इससे पहले जो हमने उनका मैच देखा था रेवोल्यूशन के अंदर हुआ था, वो यहाँ पर एक सिनेमैटिक मैच था, लेकिन इस बार उनका रिंग के अंदर मैच हमें देखने को मिलने वाला है। इसके साथ ही एक और मैच यहाँ पर कंफर्म हो चुका है जो कि क्रिस जेरिको यानी कि इनर सर्कल वर्सेस पिनेकल के बीच में होगा स्टेडियम स्टैम्पीड मैच। आज के डायनामाइट में यहाँ पर जो क्रिस जेरिको है उन्होंने यहाँ पर एक्सेप्ट कर लिया पिनेकल का चैलेंज और यहाँ पर ये मैच कंफर्म है। तो पूरा जो डबल और नथिंग का कार्ड है वो आप यहाँ पर देख सकते हो और कमेंट करके बताना कि आप इन मैचेस में से किस मैच के लिए सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हो। अगली अपडेट के बात करें जो कि गाइस यहाँ पर AEW से ही है, और जैसे कि आपको पता है जब से यहाँ पर AEW Dynamite आया है हमें पता है उनका एक सेकंड शो भी आने वाला है जो कि काफ़ी बार यहाँ पर वो बोल चुके हैं। और कल यहाँ पर टोनी खान ने अनाउंस कर दिया, रिवील कर दिया कि उनका जो सेकंड शो आने वाला है उसका पहले तो नेम होने वाला है AEW रैम्पेज। रैम्पेज यहाँ पर उसका नेम होने वाला है और वो यहाँ पर आने वाला है तेरह अगस्त से, यानी कि इसी साल आने वाला है तेरह अगस्त से, और वो फ्राइडेज को आया करेगा, यानी कि जो स्मैकडाउन आती है फ्राइडे को यहाँ पर AEW का रैम्पेज आया करेगा फ्राइडे को, लेकिन वो यहाँ पर एक घंटे का शो होने वाला है, वो शायद टेन पी एम से आया करेगा, यानी कि जब स्मैकडाउन यहाँ पर ख़त्म हो जाएगी तो उसके बाद यहाँ पर रैम्पेज आया करेगा। इसके साथ ही डायनामाइट को लेकर काफ़ी सारी काफ़ी सारी तो नहीं काफ़ी बड़ी अपडेट यहाँ पर निकल के आ रही है। हमें पता है अभी तक जो उनका डायनामाइट है वो यहाँ पर टी एन टी नेटवर्क के ऊपर आता है, लेकिन टोनी खान ने यहाँ पर रिवील करा कि यहाँ पर जो उनका डायनामाइट है वो जनवरी दो हज़ार बाईस से यहाँ पर शिफ्ट होने वाला है, अलग नेटवर्क के ऊपर जाने वाला है, टी बी एस नेटवर्क के ऊपर। तो यहाँ पर ये दो बड़ी अपडेट यहाँ पर कल निकल के आई जहाँ पर उनका सेकंड शो अनाउंस हो चुका है। इसके साथ ही जो टी एन टी पे आता था डायनामाइट वो अब टी बी एस नेटवर्क के ऊपर जाने वाला है। तो काफ़ी मेजर अपडेट यहाँ पर निकल के आई है डायनामाइट को लेके।
इसके साथ ही उनके न्यू शो को लेके। तो ये कुछ यहाँ पर काफ़ी बड़ी बड़ी अपडेट निकल के आई है उनके सेकंड शो को लेके जो कि रैम्पेज होने वाला है। कमेंट करके बताना कि आपका क्या कहना है इसके बारे में। अगली अपडेट के बारे में बात करें जो कि गाइस यहाँ पर कैनी ओमेगा के बारे में, और यहाँ पर एक बड़ा मैच यहाँ पर कंफर्म हो चुका है जो कि होने वाला है कैनी ओमेगा वर्सेस अंद्रादे के बीच में, जो कि होने वाला है ट्रिपल ए मेगा चैंपियनशिप के लिए। जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया था कि यहाँ पर अंद्रादे आए थे, लूचा लिब्रे का इवेंट हुआ था उसके अंदर अंद्रादे आए थे, उन्होंने चैलेंज करा था कैनी ओमेगा को। तो इसके बाद यहाँ पर अंद्रादे का चैलेंज जो है वो एक्सेप्ट कर लिया कैनी ओमेगा ने, और यहाँ पर इनका मैच कंफर्म हो चुका है ट्रिपल ए मेगा चैंपियनशिप के लिए। और इसके बाद अंद्रादे का भी इस चीज़ के ऊपर कुछ रिएक्शन रहा जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो। कह सकते हो यहाँ पर ये बड़ा मैच है, ड्रीम मैच है, और मुझे लग रहा है काफ़ी बढ़िया मैच इनके बीच में देखने को मिलेगा। तो ट्रिपल मेनिया यानी कि जो लूचा लिब्रे का एक बड़ा इवेंट होता है ट्रिपल मेनिया, उसके अंदर इनका मैच हमें देखने को मिलने वाला है। तो कमेंट करके आप इसके बारे में ही मुझे बता सकते हो आपका इस मैच के बारे में क्या कहना है। अगली अपडेट के बारे में बात करें जो कि गाइस यहाँ पर सेजारो के बारे में, और सेजारो का हमने देखा क्या कमाल का उनका मैच हुआ था बैकलैश के अंदर, लेकिन यहाँ पर वो उस मैच को हार गए थे। तो उसके बाद यहाँ पर सेजारो का कुछ रिएक्शन यहाँ पर निकल के आया, जहाँ पर उन्होंने इस फोटो को यहाँ पर पोस्ट कराएं और इसके कैप्शन में उन्होंने यहाँ पर लिखा है one versus all, down but not out, let's go. तो यहाँ पर उन्होंने यहाँ पर जैसे कि बताया वन वर्सेज ऑल की यहाँ पर सिचुएशन यहाँ पर उनके साथ चल रही है, क्योंकि रोमन रेंस भी हैं उनके सामने, सेथ रॉलिंस भी है, उसोस भी हैं, लेकिन उन्होंने बता दिया वो अभी आउट नहीं हुए हैं। और जैसे कि हमें पता ही है अभी स्मैकडाउन आने वाली है, तो उसी के अंदर हमें सेजारो का भी फ्यूचर यहाँ पर पता चलेगा क्या वो अभी भी चैलेंज करेंगे रोमन रेंस को या फिर अब उनका अलग ही कुछ टारगेट होने वाला है। तो वो तो हमें इस हफ्ते के स्मैकडाउन के एपिसोड में पता चल जाएगा। तो यार अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो यार। अगर आप वीडियो को यहाँ पर देखते देखते आए गए हो तो सब्सक्राइब भी कर लो यार, क्योंकि काफ़ी सारे लोग वीडियोस को देखते हैं, पसंद करते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो सब्सक्राइब करने में जा ही क्या रहा है यार, पैसा थोड़ी लग रहा है। सब्सक्राइब कर लो, वीडियोस अगर आपको पसंद आती हैं तो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा, आप सबसे पहले मेरी वीडियो को एंजॉय कर पाओगे। तो जल्दी से यहाँ पर सब्सक्राइब कर लो चैनल को, क्योंकि हम यहाँ पर फाइव के सब्सक्राइबर के काफ़ी ना करीब हैं। तो जल्दी से यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अगली अपडेट के बारे में बात करें जो कि यहाँ पर टेसा ब्लैंचर्ड के बारे में, तो टेसा ब्लैंचर्ड भी यहाँ पर एक ऐसा नेम है जिनको मैं तो बिल्कुल देखना चाहता हूँ, चाहे वो WWE के अंदर आए या फिर AEW के अंदर आए। टेसा ब्लैंचर्ड को हम सब यहाँ पर देखना चाहते हैं। तो टेसा ब्लैंचर्ड की और उनके जो हस्बैंड है दागा, उनकी यहाँ पर एक फ़ोटो यहाँ पर निकल के आई है, जहाँ पर वो ट्रेनिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर डस्टिन रोड्स के साथ, जैसे कि आप यहाँ पर इस फोटो के अंदर देख सकते हो। तो इससे अभी अब मैं यहाँ पर कुछ नहीं बोलूँगा कि यहाँ पर टेसा ब्लैंचर्ड AEW के अंदर आने वाली है या फिर क्या होने वाला है, क्योंकि इससे पहले भी मैंने आपको एक बार बताया था जब इनकी फ़ोटो निकल के आई थी WWE के सुपरस्टार्स के साथ, वहाँ पर बेली थी, सासा बैंक्स भी थी, कलिस्टो वगैरह थे। तो टेसा ब्लैंचर्ड यहाँ पर सारी सुपरस्टार्स के साथ कह सकते हो ट्रेनिंग वगैरह कर रही हैं, लेकिन उनका फ्यूचर किसी को नहीं पता कि वो वहाँ पर किस कंपनी के अंदर जाने वाली हैं, तो ये तो अभी तक हमें पता नहीं है। आगे चल के देखते हैं टेसा ब्लैंचर्ड का फ्यूचर क्या होने वाला है और वो हमें किस कंपनी के अंदर आती हुई दिखाई देती हैं। अगली अपडेट के बारे में बात करें चूंकि यहाँ पर वॉल्टर के बारे में और उनके इंपीरियम के बारे में, तो कल एनएक्सटी में यहाँ पर हमने देखा कि जो इंपीरियम के एक मेंबर थे अलेक्जेंडर वुल्फ, वो यहाँ पर उससे आउट हो चुके हैं, क्योंकि उनके जो दो मेंबर्स थे उन्होंने अटैक कर दिया था अलेक्जेंडर वुल्फ के ऊपर। तो इसके बाद यहाँ पर वॉल्टर का कुछ रिएक्शन रहता है, जहाँ पर वॉल्टर ने इस फोटो को यहाँ पर पोस्ट करा है और बिल्कुल इस फोटो से यहाँ पर वही ऐसा कुछ बता रहे हैं कि इंपीरियम के अंदर अब तीन मेंबर्स हैं, तीन मेंबर्स हैं जो कि यहाँ पर पहले ओरिजिनली थे। तो वॉल्टर का इस चीज़ के ऊपर कुछ ऐसा रिएक्शन रहा, लेकिन यहाँ पर आप सोच रहे होगे कि अलेक्जेंडर वुल्फ आउट क्यों होगा इंपीरियम से। इंपीरियम तो यहाँ पर एक अच्छा मतलब कह सकते हो बड़ा ग्रुप था, तो इसके पीछे की यहाँ पर जो स्टोरी है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, जो कि WWE के सुपरस्टार्स की यहाँ पर रिलीज़ को लेके है। और जो अलेक्जेंडर वुल्फ हैं वो यहाँ पर रिलीज़ हो चुके हैं WWE से, और WWE से वो जा चुके हैं।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
तो जैसे कि हमने देखा था रेसलमेनिया के बाद WWE ने अपने मेन रोस्टर से रॉ स्मैकडाउन से काफ़ी सारे सुपरस्टार्स को रिलीज़ करा था और उसके बाद यहाँ पर अपडेट जैसे कि निकल के आई रही थी कि अब WWE और भी यहाँ पर सुपरस्टार्स को रिलीज़ करने वाली है, लेकिन इस बार वो सुपरस्टार NXT से होंगे। तो आज WWE ने एक काम यहाँ पर कर दिया, जहाँ पर जो लिस्ट है पूरी आप यहाँ पर देख सकते हो, इतने सुपरस्टार को यहाँ पर रिलीज़ कर दिया गया है। कुछ यहाँ पर रेफरी भी हैं और कुछ मैं बड़े नेम्स की बात करूँ तो बड़ा नेम तो मुझे यहाँ पर अलेक्जेंडर वुल्फ और Kavita Devi का यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जिनको WWE ने रिलीज़ कर दिया है। तो ये काफ़ी बड़ी अपडेट यहाँ पर निकल के आ रही है। और Kavita Devi मुझे काफ़ी कह सकते हो शॉकिंग यहाँ पर लगा कि Kavita Devi को यहाँ पर रिलीज़ कर दिया, लेकिन जैसे कि हमें पता है टेलीविज़न के ऊपर तो वो हमें ज़्यादा देखने को मिलती नहीं थी। तो WWE ने अपना जो बजट कट WWE करती है हर साल, उसी के दौरान यहाँ पर इन सुपरस्टार्स को रिलीज़ कर दिया, जो कि मेरे लिए काफ़ी कह सकते हो एक मतलब शॉकिंग बात है। और इन सुपरस्टार्स के लिए मुझे यहाँ पर बुरा भी लग रहा है कि इस टाइम WWE हम देखते हैं हर साल ही सुपरस्टार्स को रिलीज़ कर देती है, जो कि किसी भी सुपरस्टार के लिए कोई कह सकते हो अच्छी बात यहाँ पर है नहीं। तो बस फिर कमेंट करके बताना कि आपका क्या कहना है इन सुपरस्टार्स के बारे में, और इतने जो WWE ने अभी सुपरस्टार्स रिलीज़ करें इनके बारे में आपका क्या कहना है, किस सुपरस्टार के लिए आपको सबसे ज़्यादा बुरा लग रहा है, इसके बारे में नीचे कमेंट करके जरूर बताना। साथ ही गाइस इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और साथ ही शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सब्सक्राइब मारो यार, सब्सक्राइब कर दो चैनल को, बहुत ही ज़्यादा हम करीब है यहाँ पर फाइव के सब्सक्राइबर थे, तो जल्दी से यहाँ पर सब्सक्राइब करो चैनल को और वीडियो को लाइक नहीं करो तो लाइक जरूर कर देना और साथ ही शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जो भी चैनल पर नया पहली बार वीडियो देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही उस बेल आइकन को दबा लेना जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो आज फिर तब तक के लिए ध्यान रखें अपना, अपने परिवार का। तब तक के लिए मैं कहता हूँ गुड बाय।